हेलो साथियों, सभी को नमस्कार। आज एक बार फिर स्वागत है आपका Nalanda online classes के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। आज हम एक टॉपिक पर चर्चा करेंगे जिसका नाम है लोकपाल, क्योंकि करंट अफेयर्स में एक अभी क्वेश्चन चर्चा में रहा है कि हाल ही में भारत का नया लोकपाल प्रमुख किसको बनाया गया है। तो पहले हम इसको जानेंगे कि टॉपिक चर्चा में क्यों है, फिर इस टॉपिक के बारे में संपूर्ण डिटेल जानने की कोशिश करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। टॉपिक लिखना लोकपाल। क्या टॉपिक है आज का हमारा? लोकपाल। ठीक है, हमारा टॉपिक है लोकपाल। अभी देखो इसको हम किस तरह से पढ़ेंगे। पहला देखो हम इसका एक बना लेते हैं शेड्यूल सा, जिसमें हम जानेंगे प्रमुख बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। पहला, चर्चा में क्यों है, ठीक है, चर्चा में क्यों, क्यों इस टॉपिक को लेकर आए। फिर हम जानेंगे कि इसकी, इस पद की या इस संस्था की, क्योंकि लोकपाल कोई पद नहीं है, ये एक संस्था है। क्या है? संस्था। और जो इसका प्रमुख होगा वही लोकपाल प्रमुख कहलाता है या लोकपाल का अध्यक्ष कहलाएगा। फिर हम इसकी ऐतिहासिक, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि जानेंगे, ठीक है, कि सबसे पहले विश्व में किस देश ने लोकपाल के पद को सृजित करा या लोकपाल को क्या कहा जाता था उस देश में, ये जानेंगे। भारत में इसका क्या इतिहास रहा है। फिर देखेंगे हम इसकी नियुक्ति की क्या प्रक्रिया होती है, ठीक है, नियुक्ति की प्रक्रिया देखेंगे। उसके बाद हम चर्चा करेंगे कि इसकी योग्यता क्या है, योग्यता, ठीक है। फिर इसकी संरचना के बारे में भी हम चर्चा करेंगे, ठीक है, संरचना कि लोकपाल, एक लोकपाल में एक लोकपाल प्रमुख होता है और आठ अधिकतम सदस्य हो सकते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ देखेंगे इनका कार्यकाल, कार्यकाल, ठीक है। और यहीं पर देखेंगे वेतन और भत्ते, वेतन और भत्ते। तो इन सभी पॉइंटों पर हम चर्चा करेंगे, ठीक है। और जो भी लोकपाल से क्वेश्चन बन पाएंगे या इस टॉपिक से, वो सभी जो परीक्षा होंगी सभी के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। तो इसमें देखो सबसे पहले हम पहला टॉपिक लेंगे कि चर्चा में क्यों है, ठीक है, चर्चा में क्यों है। तो कारण है चर्चा में का कि हाल ही में जो एक सुप्रीम कोर्ट के, सुप्रीम कोर्ट एससी लिख दिया, इसका मतलब सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश, सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश, पूर्व न्यायाधीश जिनका नाम है ए एम खानविलकर। क्या नाम है उनका? ए एम खानविलकर। नाम है उनका A M Khanwilkar, A M Khanwilkar, A M Khanwilkar, ठीक है। तो इनको भारत का नया लोकपाल प्रमुख नियुक्त करा गया है प्रेसिडेंट के द्वारा, भारत के राष्ट्रपति जी के द्वारा। तो क्या बनाया गया है इनको? भारत का नया LOKPAL प्रमुख, LOKPAL प्रमुख, ठीक है। अगर इनका पूरा नाम आपसे पूछने लगे एम खानविलकर का एग्जाम में, तो अजय माणिकराव, अजय माणिकराव खानविलकर, पूरे नाम के लिए भी रेडी रहें, पूछ सकता है, ठीक है, एग्जामिनर ऐसे भी क्वेश्चन। तो चर्चा में ये टॉपिक इसलिए है कि हाल ही में जो सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश थे ए एम खानविलकर, उनको भारत का नया LOKPAL प्रमुख नियुक्त करा गया है। इनकी नियुक्ति किसके द्वारा करी जाती है? नियुक्ति करी जाती है भारत के राष्ट्रपति जी के द्वारा। नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति, अगर क्वेश्चन पूछने लगे, ठीक है। और शपथ भी कौन दिलाता? शपथ भी राष्ट्रपति जी ही दिलाते हैं, ठीक है। नियुक्ति और शपथ राष्ट्रपति जी दिलाते हैं। देखो, सबसे पहले भारत में जो LOKPAL संस्था थी उसके प्रमुख के रूप में पहले LOKPAL प्रमुख पिनाकी चंद्र घोष को बनाया गया था। तो पहले LOKPAL प्रमुख कौन थे? पिनाकी चंद्र घोष, ठीक है। और 2022 में ये रिटायर हो गए। उसके बाद ये पद खाली पड़ा हुआ था तभी से। एक व्यक्ति थे प्रदीप कुमार मोहंती, वो जब से इस पर कार्यवाहक के रूप में काम कर रहे थे, ठीक है। तो कार्यवाहक के रूप में कौन काम कर रहे थे पूछा जा सकता, ठीक है। तो नाम याद रखना आप, किसका? प्रदीप कुमार मोहंती, प्रदीप कुमार मोहंती, ठीक है, अस्थायी रूप से काम कर रहे थे। और अब जो दूसरा स्थायी LOKPAL प्रमुख बने हैं वो कौन बने? ए एम खानविलकर। तो इस टॉपिक के चर्चा में रहने का ये कारण था, ठीक है। नियुक्ति राष्ट्रपति जी के द्वारा होती है, शपथ कौन दिलाते हैं? शपथ भी राष्ट्रपति दिलाते हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि याद रखना कि LOKPAL क्या है। LOKPAL सबसे पहले याद रखना, LOKPAL एक संस्था है। क्या है? संस्था, ठीक है, जिसमें एक अध्यक्ष और आठ अधिकतम सदस्य होते हैं, ठीक है। तो एक अध्यक्ष होते हैं इसमें और अधिकतम कितने? आठ सदस्य मेंबर हो सकते हैं। ये इसकी संरचना होती है। साथ ही साथ याद रखना आप कि LOKPAL जो शब्द दिया था, LOKPAL शब्द, ठीक है, LOKPAL ये शब्द किसने दिया था? जो भारत के एक व्यक्ति थे, कानूनविद थे, एल एम सिंघवी, लक्ष्मीमल सिंघवी, लक्ष्मीमल सिंघवी, लक्ष्मण सिंघवी, या इनको एल ए, क्या बोलते हैं, एल एम सिंघवी, ठीक है। उन्नीस में यह शब्द दिया था, ठीक है, एल एम सिंघवी जी द्वारा। अब बात आती है कि लोकपाल क्या है। लोकपाल एक भ्रष्टाचार विरोधी संस्था है जो करप्शन को रोकती है। किसको रोकती है? करप्शन। ये सभी प्रशासनिक अधिकारी हों, चाहे group A, group B, group C, group D के सभी केंद्रीय कर्मचारी या राज्य कर्मचारी हों, यहाँ तक कि प्रधानमंत्री भी कुछ हद तक इसके दायरे में आते हैं। सभी प्रकार के मंत्री, एमपी, एमएलए सभी इसके अंडर में आते हैं। तो ये किसकी जांच करता है? भ्रष्टाचार की, करप्शन की। तो ये भ्रष्टाचार विरोधी संस्था है, ठीक है, भ्रष्टाचार विरोधी संस्था है। सर्वप्रथम देखो, एक देश है स्कैंडिनेविया प्रायद्वीप का एक देश है। स्कैंडिनेविया प्रायद्वीप में तीन देश आते हैं, नॉर्वे, स्वीडन और डेनमार्क। तो सबसे पहले 1809 ईस्वी में, अगर हम इसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि की बात करें, किसकी बात करें? ऐतिहासिक, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि की बात करें जाए तो सबसे सर्वप्रथम 1809 में, ठीक है ना, कौन से देश में? स्वीडन देश में। और क्वेश्चन पूछा जाता है स्वीडन कौन से प्रायद्वीप का हिस्सा? कभी-कभी स्कैंडी, स्कैंडिनेवियाई प्रायद्वीप, कभी-कभी ये भी आएगा स्कैंडिनेवियाई देशों से लिया गया ये कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो सबसे पहले स्वीडन ने इस पद की नियुक्ति करी थी और स्वीडन में इस पद को बोलते हैं ओम्बड्समैन। क्या बोलते हैं? ओम्बड्समैन, ठीक है, ओम्बड्समैन। इसी का इंडियन वर्जन, ओम्बड्समैन का इंडियन वर्जन यानी भारतीय वर्जन क्या है? लोकपाल, ठीक है ना। लोक मतलब जनता, सॉरी लोक मतलब जनता, सही बोला, और पाल मतलब रक्षक, ठीक है ना, जनता का रक्षक, इसी का वर्जन है लोकपाल। किसका? ओम्बड्समैन का। कई बार क्वेश्चन आता कि एग्जाम में कि लोकपाल की नियुक्ति विश्व में सर्वप्रथम कहां पर हुई थी? क्या कहां पर हुई? स्वीडन में। और क्या बोला जाता था उस समय वहां? उनको बोलते हैं स्वीडन में ओम्बड्समैन। तो ये पॉइंट आपको याद रखना। अगर भारत में बात करें, भारत में लोकपाल की सिफारिश सर्वप्रथम किसने करी थी? तो याद रखना जो प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग था उन्नीस सौ छियासठ में, उस, उसके द्वारा सर्वप्रथम लोकपाल की नियुक्ति का सुझाव दिया गया था, ठीक है ना। तो भारत में अगर बात करेंगे हम इंडिया में, अगर बात करें हम भारत में, भारत में तो उन्नीस सौ छियासठ में प्रथम प्रशासनिक सुधार, प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग आया था, सुधार आयोग, ठीक है। और इसके अध्यक्ष थे मोरारजी देसाई, मोरारजी देसाई, कि किस प्रकार से प्रशासन में सुधार करा जा सकता है, इसके लिए प्रथम प्रशासनिक सुधार का गठन करा गया था। बाद में इसके अध्यक्ष हो गए थे के हनुमंतैया, के हनुमंतैया, क्योंकि इन्होंने इस पद को छोड़ दिया था, अध्यक्ष के पद को मोरारजी देसाई ने। तो ये क्वेश्चन भी अपने आप में पूछा जाता है कि प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग के अध्यक्ष कौन थे? मोरारजी देसाई। उनके त्याग पत्र के बाद कौन बने थे? तो के हनुमंतैया। इसी आयोग ने सर्वप्रथम भारत में लोकपाल की सिफारिश करी थी। किसकी सिफारिश करी थी? लोकपाल की सिफारिश, लोकपाल की सिफारिश, ठीक है, कि भारत में भी क्या होना चाहिए? लोकपाल होना चाहिए। उसके बाद जब इंदिरा गांधी जी की सरकार आई, क्योंकि इस आयोग ने रिपोर्ट उन्नीस सौ सड़सठ में दी, उनहत्तर में इंदिरा गांधी जी की सरकार हुई थी, तो इंदिरा गांधी जी की सरकार ने पहली बार लोकपाल एवं लोकायुक्त अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर कहां पर संसद में रखवाया, परंतु किसी कारणवश वो बिल भी पास नहीं हो सका। उसके बाद यह बिल दस बार भारतीय संसद में पेश करा गया और फाइनली आपको याद होगा जब अन्ना हजारे जी 2011 में धरने पर बैठे थे, उनके साथी कौन-कौन से? अरविंद केजरीवाल थे, कुमार विश्वास थे, ये सभी लोग मिलकर बैठे कि लोकपाल बिल लाओ, लोकपाल बिल लाओ। उसके बाद संसद में इस बिल को लाया गया। फाइनली बिल 2013 के नाम से जाना गया। उस बिल का नाम था लोकपाल एवं लोकायुक्त अधिनियम 2013। क्या नाम था? लोकपाल, लोकपाल एवं लोकायुक्त, लोकायुक्त अधिनियम, अधिनियम 2013, लोकपाल एवं लोकायुक्त अधिनियम 2013, ठीक है। तो जब ये बिल 1 जनवरी 2014 को पास हुआ, ठीक है, और इसको बाद में लागू भी करा गया, फिर भी उसके बाद भी 2019 तक लोकपाल प्रमुख की नियुक्ति नहीं हो पाई, क्योंकि सरकार जब नियुक्ति की प्रक्रिया में एक चयन समिति होती है, उसमें एक व्यक्ति की जरूरत पड़ती है विपक्ष के नेता की, तो उस समय विपक्ष के नेता का पद खाली था। इस पर भी हम चर्चा करेंगे। पहले ये जानेंगे कि लोकायुक्त शब्द क्या है। देखो लोकायुक्त को समझो, जो अगर केंद्र में ये व्यक्ति है तो इसको लोकपाल बोला जाएगा। अब जब राज्य इस, इस प्रकार के व्यक्ति को नियुक्त करते हैं लोकायुक्त, तो वो कहलाता है लोकायुक्त। तो ये स्टेट के लिए होता है, राज्य के लिए होता है, ठीक है। लोकपाल और लोकायुक्त में यही है, बात एक ही है, वो केंद्र सरकार का अधिकारी होते हैं और ये राज्य सरकार के। अब देखो संरचना हमने जान ली, आठ मेंबर होते हैं और एक अध्यक्ष होते हैं। साथ ही साथ जाना कि इसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि क्या थी। और प्रथम फिर 2019 में पिनाकी चंद्र घोष बने, फिर उनकी जगह प्रदीप कुमार मोहंती आए कार्यवाहक के रूप में, और अब आए ए एम खानविलकर। अब हम जानेंगे इसकी जो संरचना है, संरचना में जो अध्यक्ष होते हैं, एक तो वो तो प्रमुख होते ही हैं इसके लोकपाल के, ठीक है। साथ ही साथ जो आठ सदस्य होते हैं, इन आठ सदस्यों में से जो आधे सदस्य यानी चार सदस्य फिफ्टी परसेंट जो होंगे वो न्यायिक क्षेत्र से आएँगे। कौन से क्षेत्र से आएँगे? न्यायिक क्षेत्र से, ठीक है। यानी हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के क्या होने चाहिए, न्यायाधीश रहे हों, तो वो इसके लिए आते हैं, इसमें आते हैं। और दूसरा पचास परसेंट होते हैं गैर न्यायिक सदस्य, यानी चार सदस्य क्या होते हैं, चार सदस्य गैर न्यायिक होते हैं, ठीक है। इसमें इन चार सदस्यों में एससी, एक एससी से आएगा, ओबीसी से आएगा, ठीक है, एससी, ओबीसी, एसटी और आपके माइनॉरिटी अल्पसंख्यक, अल्पसंख्यक माइनॉरिटी वर्ग से आए, और वुमेन यानी महिलाओं, इनको आरक्षित करा गया सीटों को, ठीक है। जो ये पांच बैठते हैं तो कोई ऐसा होगा कि किसी कास्ट से एक महिला को ले लेंगे तो एससी का भी कोटा पूरा हो जाएगा और महिला का भी, तो इस टाइप से ये संरचना में होते हैं। अब देखो, जो लोकपाल एक संस्था है, तो आपसे पूछा जाए संस्था का मुख्यालय कहाँ है, मुख्यालय तो नई दिल्ली में है। कहाँ पर है? नई दिल्ली। तो ये भी फैक्ट याद कर लेना, लोकपाल की संरचना का मुख्यालय कहाँ है, लोकपाल संस्था का मुख्यालय, एजेंसी का मुख्यालय तो नई दिल्ली। आठ सदस्यों की बात हुई। अब देखो जानेंगे योग्यता, योग्यता, योग्यता कि किस व्यक्ति को लोकपाल प्रमुख बनाया जा सकता। सबसे पहले हम लोकपाल प्रमुख के जानेंगे योग्यता। तो इसमें देखो पहला पॉइंट याद रखना, इसके लिए योग्यता है लोकपाल प्रमुख के लिए, लोकपाल के अध्यक्ष के लिए योग्यता पहली कि वो व्यक्ति वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट का जज हो या मुख्य न्यायाधीश हो, यानी सुप्रीम कोर्ट में चाहे वो मुख्य न्यायाधीश हो या अन्य न्यायाधीश हो या रिटायर हो चुके हों, यानी पूर्व सेवानिवृत्त हो चुके हों। तो पहली योग्यता क्या है? पूर्व मुख्य न्यायाधीश, जो भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश हैं उनको इस पद पर नियुक्त करा जा सकता। और याद रखना जो वर्तमान में भी है, करंट में भी है, उनको भी नियुक्ति दी जा सकती है, ठीक है। साथ ही साथ अगर ये योग्यता नहीं है तो पूर्व अन्य न्यायाधीश रहे हो, कहां पर? सुप्रीम कोर्ट में, न्यायाधीश, या करंट में भी वो न्यायाधीश हो कहाँ पर, सुप्रीम कोर्ट में। या फिर लोकपाल प्रमुख जो बनाया जा सकता है वो किसी प्रबुद्ध वर्ग के व्यक्ति को जो इंटेलिजेंट है, जिसको नॉलेज है प्रशासन की, समाज के क्षेत्र की, आर्थिक क्षेत्र की, न्यायिक क्षेत्र की, तो ऐसे व्यक्ति को अगर 25 वर्ष का अनुभव है, कितने वर्ष का वर्ष का अनुभव, 25 वर्ष का, तो उसको भी क्या बनाया जा सकता, लोकपाल प्रमुख बनाया जा सकता है। ठीक है, इस पद पर नियुक्ति कर सकते हैं। ठीक है, और कम से कम देखो ध्यान रखना, लोकपाल में जाने के लिए, इस संस्था में जाने के लिए न्यूनतम आयु 45 वर्ष है। 45 वर्ष से कोई व्यक्ति कम नहीं होना चाहिए, ये न्यूनतम आयु है 45 वर्ष। चाहे हम सदस्यों की बात करें चाहे अध्यक्ष की, इससे कम उम्र का व्यक्ति को नियुक्त नहीं करा जा सकता। ठीक है, अब देखो जो नियुक्ति की प्रक्रिया होती है, नियुक्ति की प्रक्रिया, नियुक्ति किस प्रकार से होती है, तो इसकी प्रक्रिया देखो तीन चरणों के लिए होती है। सबसे पहले एक होती है सर्च कमेटी, सर्च समिति जिसको हम बोलेंगे, या इसको हम खोजबीन समिति भी बोल सकते हैं। क्या बोलते हैं? खोजबीन समिति, खोजबीन समिति। ठीक है, एक होती है चयन समिति, चयन समिति जिसको हम सिलेक्शन कमेटी बोलते हैं, सिलेक्शन कमेटी, सिलेक्शन कमेटी बोलते हैं। ठीक है, और फिर फाइनली राष्ट्रपति जी के पास राष्ट्रपति जी नियुक्ति करते हैं। तो तीन चरण होते हैं। सर्च कमेटी में पूछे जाते हैं लोकपाल का चुनाव करने वाले सर्च कमेटी में कितने सदस्य होते हैं? आठ सदस्य होते हैं। कितने सदस्य? आठ सदस्य। ठीक है, ये कुछ नामों को चयन समिति को भेजेंगे, चयन समिति उन नामों को शॉर्ट लिस्ट करेगी और चयन करेगी। अब क्वेश्चन पूछा जाता है इस चयन समिति में कितने सदस्य होते हैं, ये सिलेक्शन कमेटी जो होती है, तो इसमें पांच मेंबर होते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है एग्जाम में। एक तो चयन समिति में भारत के प्रधानमंत्री जी होंगे, प्रधानमंत्री जी होंगे, ठीक है, जो इस समिति के अध्यक्ष भी रहेंगे। क्या रहेंगे? अध्यक्ष भी रहेंगे प्रधानमंत्री जी। इसी में लोकसभा अध्यक्ष रहेंगे, यानी लोकसभा के स्पीकर रहेंगे। साथ ही साथ विपक्ष के नेता, जो लोकसभा में विपक्ष के नेता, लोकसभा में विपक्ष के नेता, लीडर ऑफ अपोजिशन, विपक्ष के नेता रहेंगे। ठीक है, और एक रहेंगे भारत के मुख्य न्यायाधीश। कौन रहेंगे? भारत के मुख्य न्यायाधीश यानी सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश। और पांचवा जो व्यक्ति होगा वो कौन होगा? एक विधिवेत्ता, विधिवेत्ता या प्रख्यात कानूनविद जिसको बोल सकते हो आप, जिसको विधि का बहुत ज्यादा ज्ञान हो, लाइक है जैसे वो अटॉर्नी जनरल हो, ठीक है ना। तो विधिवेत्ता या कानूनविद प्रख्यात, और इनकी नियुक्ति भी कौन करेगा? इन पांच में की, इन पांच में की नियुक्ति इन चारों व्यक्तियों की सिफारिश पर भारत के राष्ट्रपति जी द्वारा करी जाएगी। ये पूछी जाती है जो विधिवेत्ता जी होते हैं उनके नाम को कैसे सर्च करेंगे, कैसे, तो राष्ट्रपति जी जो भारत के राष्ट्रपति होते हैं वो इनके नाम को सेलेक्ट करते हैं इन चारों के सुझाव पर, ठीक है। तो ये नियुक्ति की प्रक्रिया होती है, जो नाम राष्ट्रपति जी के पास जाता उसको अपॉइंट कर देते हैं, ठीक है, लोकपाल प्रमुख के रूप में। तो ये होता है चरण किसका? नियुक्ति का। नियुक्ति के बाद हम देखो बात करेंगे, नियुक्ति हो जाएगी, नियुक्ति के बाद कार्यकाल। कार्यकाल देखो, कार्यकाल में याद रखना जो अध्यक्ष होते हैं उनका कार्यकाल जो होता है, लोकपाल प्रमुख का कार्यकाल जो नियुक्त हुए हैं M A Khanwilkar, A M Khanwilkar, पांच वर्ष या सत्तर वर्ष की आयु तक। कार्यकाल तो पांच वर्ष होगा, अगर उससे पहले उनकी आयु सत्तर वर्ष हो जाएगी तो क्या करेंगे, उनको उस पद से सेवानिवृत्त कर देंगे। तो पांच वर्ष या सत्तर वर्ष क्या होता है इनका कार्यकाल होता। साथ ही साथ देखो ध्यान रखना एक पॉइंट, जो कार्यकाल की बात करी हमने, फिर उसके बाद वेतन और भत्ते, वेतन एवं भत्ते। तो जो अध्यक्ष होंगे, अध्यक्ष लोकपाल के प्रमुख होंगे, उनको सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश जी के बराबर वेतन मिलेगा, ठीक है। और जो सदस्य होंगे, सदस्य यानी आठ मेंबर जो होंगे, उनको जो वेतन मिलेगा वो अन्य न्यायाधीशों के बराबर, अन्य न्यायाधीशों के बराबर के बराबर वेतन और भत्ते मिलेंगे, ठीक है। तो ये वेतन और भत्ते याद रखना। देखो हमने सबसे पहले ऐतिहासिक पृष्ठभूमि जानी, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि के बाद हमने क्या जाना, हमने जाना कि इनके योग्यता क्या है, योग्यता के बाद संरचना, कार्यकाल, कार्यकाल के बाद नियुक्ति की प्रक्रिया, ये सब, और अब वेतन भत्ते पर चर्चा करी, ठीक है। अब इसमें जो आपको जानना है, ठीक है ना, कौन से टॉपिक में, लोकपाल वाले में, तो ये करना है कि शपथ वाला भी मैंने एंगल आपको बता ही दिया है, ठीक है। अब एक हम उत्तर प्रदेश के लिए लेकर आएंगे टॉपिक जो जानेंगे लोकायुक्त के बारे में, उस पर अगली वीडियो में चर्चा करेंगे, क्योंकि लोकपाल को ही क्या बोलते हैं, जो राज्य में इसको लोकायुक्त बोला जाता है, ठीक है। अब हम इसके कार्य और शक्तियों को देखेंगे। कार्य व शक्ति, ठीक है। तो कार्य शक्ति में याद रखना, इसके कार्य क्षेत्र में ये किसके विरुद्ध जांच कर सकता? प्रधानमंत्री जी भी आते हैं इसके अंडर में, ठीक है। हालांकि प्रधानमंत्री के सभी कार्य इसके अंडर में नहीं आते, ये भी याद रखना, सभी कार्य नहीं। इसके अतिरिक्त सभी मंत्री, मंत्री चाहे राज्य स्तर के हों चाहे केंद्र स्तर के हों, सभी प्रशासनिक अधिकारी, अधिकारी इनके सबके खिलाफ ये जांच कर सकता है, ठीक है। और एमपी एमएलए जितने भी सांसद या एमएलए होते हैं वो इसके अंडर में आते हैं। और सभी कर्मचारी, चाहे ग्रुप ए की बात करें, बी की बात करें, group D, C, group D, सभी कर्मचारी भी इसके क्या आते हैं, इसके दायरे क्षेत्र में आते हैं, ठीक है। पूछा जाता है सबके विरुद्ध जांच कर सकता है, यहां तक कि ये सीबीआई को भी क्या दे सकता, निर्देश दे सकता। कौन? लोकपाल, एक संस्था जो है, ठीक है। तो ये सभी क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। सबसे पहले सिफारिश किसने करी? प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग ने। फिर एक आयोग जो आया था वर्ष 2000, वर्ष 2000 में एक आयोग आया था वेंकट चेलैया आयोग। एक फैक्ट ये भी याद रखना, वेंकट चेलैया आयोग, इसने तो सिफारिश करी थी कि पीएम को लोकपाल के दायरे से बाहर रखें, लोकपाल के दायरे से बाहर रखने की सिफारिश करी थी, ठीक है। किसने? वेंकट चेलैया आयोग। ये वही आयोग है जिसको संविधान समीक्षा आयोग के नाम से भी जानते हैं। इसी की सिफारिश पर जो भारतीय संविधान का अनुच्छेद इक्यावन के है, यानी भाग चार के, उसमें ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया था जो शिक्षा से संबंधित है कि माता पिता का यह कर्तव्य होगा कि वो छह से चौदह वर्ष तक के प्रत्येक बच्चे को क्या निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराए। तो वो वेंकट चेलैया आयोग की सिफारिश पर भी जोड़ा गया था ग्यारहवां। तो ये कौन सा टॉपिक था हमारा? लोकपाल, ठीक है। और अगली क्लास में हम चर्चा करेंगे लोकायुक्त के बारे में, ठीक है। तो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच।